नमस्कार, मैं हूं दीपक श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं हमारा खास शो शहर की जंग, जनता किसके संग। आज हम पहुंचे हैं महाराजगंज जिले की महाराजगंज नगर पालिका में। साल उन्नीस सौ नवासी में जब महाराजगंज जिला गोरखपुर से अलग हुआ, उसी समय इस जिले का पहला नगर पालिका महाराजगंज नगर पालिका बना। नवासी से लेकर के अब तक कई सरकारें आई, कई सरकारें गई, लेकिन जो जिले का विकास होना चाहिए, नगर पालिका का विकास होना चाहिए, वो अभी तक पूरी तरह से यहाँ पे नहीं देखने को मिला। पिछले चुनाव की अगर बात करें तो ये सीट ओ बी सी कोटे के लिए आरक्षित थी और कृष्ण गोपाल जायसवाल यहाँ से नगर पालिका अध्यक्ष चुने गए थे। लेकिन इस बार आरक्षण में यह सीट एस सी महिला कोटे में गई है, जिसकी वजह से इस बार यहाँ पे समीकरण बदल गए हैं। यहाँ से इस बार बी एस पी की आशा देवी उम्मीदवार हैं, उर्मिला देवी हैं बी जे पी से, जो यहाँ के जिलाध्यक्ष परदेसी की पत्नी है, और साथ ही रीता देवी है कांग्रेस से, जो इसके पहले भी एक बार यहाँ से नगरपालिका अध्यक्ष चुनी जा चुकी हैं। पिछले अगर हम चुनाव की बात करें दो हज़ार सत्रह में, तो इस नगरपालिका में कुल चौदह वार्ड थे, जो अब बढ़कर पच्चीस हो गए हैं। वोटरों की संख्या भी बढ़कर साठ हजार हो गई है। लेकिन जिले का और साथ ही इस नगरपालिका का जो विकास लोगों ने सोचा था वो अब तक नहीं हो पाया है। यहाँ से विधायक बी जे पी के, यहाँ से सांसद बी जे पी के और प्रदेश में सरकार बी जे पी की, लेकिन क्या इसके बावजूद ये जो जिला है, ये जो नगरपालिका है, वो विकास की उस गति को पा सका है जिसकी उम्मीद लोगों की थी। और इस बार के नगर निकाय चुनाव में लोगों की उम्मीदें क्या है, किस प्रत्याशी को और किस दल को देख करके वो इस बार अपना यहाँ पे बटन दबाएंगे ई वी एम का, ये यहाँ के लोगों से जानते और समझते हैं। हम इसमें महाराजगंज नगर पालिका के साहूजी नगर में हैं। ये वार्ड नंबर सत्रह है और इस वार्ड की सबसे जो खासियत है ये पकोड़े और यहाँ की चाय है। देखेंगे आप यहाँ पे कि लोग खड़े होकर के वेट करते हैं कि कब ये पकोड़े यहाँ पे गर्मा गर्म निकले और चाय के साथ लोग उसका आनंद ले सकें। और बात जब सियासत की हो तो चाय के बिना सियासत की बातें अधूरी होती हैं और यही कारण है कि चाय की दुकानों पर इसमें हर जगह आपको भीड़ नजर आएगी। और ये भीड़ जब चाय की चुस्की लेकर के सियासत की बातें करती है तो तमाम समीकरण बनते भी हैं, तमाम समीकरण बिगड़ते भी हैं। पांच साल में काम कितना हुआ आपकी नगर पालिका में, विकास कुछ हुआ कि नहीं?
ठीक है हुआ है, ठीक हुआ है।
ठीक हुआ। क्या क्या चीजें हुई है?
और सड़क उड़क का विकास हुआ है।
अच्छा, नगर पालिका अध्यक्ष कौन पांच साल रहे, नाम पता है उनका?
हाँ, कृष्ण गोपाल जायसवाल।
कृष्ण गोपाल जी आते थे इधर कहीं?
हाँ, डेली आते हैं हमारे वहाँ।
क्या माहौल है महाराजगंज में?
बढ़िया माहौल है, बी एस पी का बढ़िया माहौल है सर।
बी एस पी का माहौल है?
जी सर।
ये तो बी जे पी का गढ़ कहते हैं कि।
नहीं नहीं नहीं, ये बसपा का गढ़ है।
अच्छा,
हाँ, इसमें आशा देवी वो चुनाव जीत के जाएंगे बहन जी के झोली में।
अच्छा,
हाँ, यहाँ
जनता क्या बदलाव इस बार चाह रही है क्या?
जी एकदम बदलाव है, एकदम बदलाव होगा सर।
हाँ भाई, आपके तो जो अभी नगर पालिका अध्यक्ष थे वो बीजेपी के, विधायक बीजेपी के, सांसद बीजेपी के, सरकार बीजेपी की, केंद्र प्रदेश में इतना होने के बावजूद भी काम कितना हुआ?
काम जीरो है, केवल बातें हैं इनका, काम तो जीरो है। जो काम किया आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी की है।
परदेसी रवि जो राम है यहाँ पे आपके बीजेपी के जिलाध्यक्ष, उनकी पत्नी इस बार उर्मिला जी लड़ रही है चुनाव, तो सुन तो रहे हैं कि वो माहौल उन्होंने बड़ा बढ़िया बना रखा।
नहीं नहीं, इसमें कोई टक्कर में नहीं है, सब बाहर ही है लोग और इसमें कोई दो राय नहीं है। इसमें गणेश प्रसाद चुनाव जीतने जा रहे हैं, आशा देवी।
क्या लगता है आपको माहौल क्या है यहाँ पे?
माहौल एकदम बी एस पी की ओर है सर।
अच्छा, कि भैया सपा और बीजेपी ने क्या कुछ काम नहीं किया इस बार पांच साल उसके पहले?
हम्म
हाँ, काम नहीं हुआ।
कुछ काम नहीं हुआ है। हम्म जो भी काम हुआ है माननीय बहन जी ने काम किया है।
अच्छा,
हाँ
तो आपके जो प्रत्याशी हैं वो जीत रही हैं इस बार?
एकदम एकदम जीत रही
अच्छा, पच्चीस वार्ड में जो अभी आपके वार्ड के वो चुने जाएंगे, सभासद चुने जाएंगे, उसमें किसकी आपको लग रहा है कि सबसे अधिक सीटें निकलेंगी?
बी एस पी का, उसमें भी बी एस पी का सीट निकल रही है, कोई रोक नहीं पाएगा।
उसमें भी
भाजपा के अध्यक्ष रहे श्री कृष्ण गोपाल जायसवाल जी, उनकी कार्यशैली अच्छी रही और जो भी विकास के जितना कर पाए किए, क्योंकि उसी बीच में कोविड भी आ गया था तो विकास थम गया था, फिर पुनः करने का प्रयास किए।
कैसा नगर अध्यक्ष आप चाहते हैं?
नगर अध्यक्ष ऐसा चाहते हैं कि जो नगरपालिका के मूलभूत सुविधाओं का बेहतर व्यवस्था कर सके नगरपालिका के अनुसार।
हम इसमें महाराजगंज के मेन चौराहे पे हैं। ये चौराहा पूरे शहर का सेंटर पॉइंट है। यहाँ से आपको सीधे जाना है तो गोरखपुर के लिए रास्ता मिलेगा। बाएं तरफ पर अगर आप निकलते हैं तो यहाँ से आप नेपाल बॉर्डर जा सकते हैं और सामने से आप फरेंदा होते हुए गोरखपुर या सिद्धार्थनगर जा सकते हैं। शहर का केंद्र है ये और केंद्र होने की वजह से सियासत की अगर कहें तो धुरी भी मानी जाती है। और जब बात नगर पालिका नगर पंचायत इलेक्शन की हो तो चर्चाएं भी काफी होती हैं, जो इस समय यहाँ पे काफी तेजी से हो रही है। परंपरा वही रहेगी या फिर इस बार बदलाव रहेगा?
नहीं भैया, इस बार युवा और नौजवानों के क्षेत्र में जो काम किया है किया है आज तक रोड पे लेके अस्पताल, अस्पताल से लेके न्यायालय तक जिन्होंने लड़ा है, उसके साथ इस बार महाराज के युवा रहेंगे। इसलिए कुल मिला जुला के गणेश प्रसाद यहाँ से चुनाव जीत रहे हैं।
नगर पालिका का मूल समस्या का तो सबसे बड़ी समस्या यहाँ पानी का है। जैसे बरसात होता है पूरे नगरों में पानी भर जाता है।
बीजेपी, कांग्रेस, बी एस पी और सपा, कौन आपको लग रहा है कि दावेदारी बढ़िया है?
दावेदारी इसमें बीजेपी से और गणेश प्रसाद, सब बसपा, गणेश प्रसाद और बीजेपी से लड़ाई है बसपा।
अच्छा, बीजेपी के यहाँ पे जो जिलाध्यक्ष है उनकी पत्नी लड़ रही है। पांच साल में बीजेपी ने कितना काम किया है यहाँ?
कोई काम नहीं किया है।
मुझे भाजपा इस वक्त निकाय चुनाव में हावी लग रही है, क्योंकि भाजपा ने काफी सारा विकास किया है। जब से दो हज़ार चौदह सरकार बनी है, योगी जी हमारे मुख्यमंत्री बने हैं, प्रदेश में कई काफी सारा विकास कार्य हुआ है, सड़कें बनी है, नालियां बनी है, बिजली व्यवस्था दुरुस्त हुई है, ठीक है, आम जनमानस अपने आप को काफी सुरक्षित महसूस कर रहा है। तो लगभग ये मान है चलिए कि भाजपा का निकाय चुनाव में सरकार बनना तय दिखाई दे रहा है।
अच्छा, अखिलेश यादव का कोई माहौल है क्या महाराजगंज?
यहाँ कोई माहौल नहीं है, यहाँ कोई अखिलेश यादव से कोई लेना देना, प्रॉपर लोकल के लोग हैं हम लोग, और लोकल के मुद्दे पर वोट देना है, और लोकल के जनता है, लोकल के नेता जितने यहाँ बाहरी लोग लड़ रहे हैं। हाँ, कोई कोई बस्ती का है, कोई आजमगढ़ का है, कोई कहीं का है, कोई कहीं का है। इस बार लोकल के लोगों का वोट दिया जाएगा। और आशा देवी लोकल की नगर की है, दो हज़ार बारह में लड़े थे उनके पति गणेश प्रसाद।
महाराजगंज पूरे जिले में क्या स्थिति है, किसका माहौल है, हवा क्या है?
यहाँ पर तो बी जे पी प्लस हाथी है।
बी जे पी से ही आ, मुकाबला है।
हाँ,
बी जे पी ने काम किया नहीं किया कुछ?
नहीं, कुछ तो किया ही है।
केंद्र से लेकर प्रदेश तक की जो सरकार सरकार इस समय चल रही है, जनता के बीच में, आम आवाम के बीच में सरकार के प्रति कानून व्यवस्था को लेकर और विकास को लेकर एक जिज्ञासा बढ़ी है और इन सब बातों के मद्देनजर ऐसा लग रहा है कि प्रदेश और केंद्र की सरकार के काम को मद्देनजर रखते हुए जनता उसको अपना जनादेश देगी।
महाराजगंज नगर पालिका के चुनाव में इस बार मुकाबला त्रिकोणी है। बी जे पी, बी एस पी और कांग्रेस की जो महिला प्रत्याशी हैं वो इस बार मैदान में जा रही हैं। लोगों के बीच में उनका मत लेने के लिए बी एस पी के जो प्रत्याशी हैं वो हमारे साथ हैं। आशा जी गृहिणी हैं, परिवार को छोड़ करके पहली बार ये मैदान में उतरी हैं। आशा जी, क्या है इस बार, किस तरह का आशीर्वाद आपको मिला है और जनता किस तरह से आपको सहयोग कर रही है, क्या कहेंगे आप?
बहन मायावती जी का आशीर्वाद मिला है।
जनता के बीच में जाती है तो क्या बोलती है जनता, क्या काम हुआ नहीं हुआ महाराजगंज में?
नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है।
हाँ, काम नहीं हुआ है। जीतेंगे तो हम करेंगे।
चलिए, इनके पति गणेश जी हमारे साथ हैं, दो बार चुनाव लड़ चुके हैं गणेश जी यहाँ से, तीसरी बार अपनी पत्नी को इन्होंने उतारा क्योंकि ये अनुसूचित जात की महिला सीट हुई है। ऐसे में इस बार क्या यहाँ पे स्थिति देख पा रहे हैं गणेश जी, जो विकास की बातें यहाँ पे सांसद यहाँ के जो अब कैबिनेट केंद्र सरकार में मंत्री हैं वो कर रहे हैं, आपके विधायक कर रहे हैं, कितना विकास हुआ और नगर पालिका की स्थिति अगर बात करें तो बदलाव कितना हुआ है?
जितने भी प्रत्याशी यहाँ अभी तक जीते हारे, काम के नाम पर यह हुआ कि साल भर में दो दो बार नालियां टूट जाती हैं। कमीशन इतना ज्यादा है कि जो भी आदमी काम कराता है थर्ड क्लास का कराता है कि साल भर में दो दो बार नालियां टूटती हैं। रही बात महाराजगंज के विकास की, तो विकास कहाँ से लोग करेंगे जब चालीस परसेंट कमीशन अपने लेंगे, बाकी अधिकारी ले ले रहे हैं, तो यहाँ का विकास संभव नहीं है। प्रत्याशी हमारे बीच कई प्रकार के अलग अलग हैं, जो कभी विधायकी का चुनाव लड़ते थे, चेयरमैनी का भी लड़ रहे हैं। उनको जनता जिताती है, जितने जिताने के लिए प्रयास करती है, लेकिन वो सिर्फ चुनाव में ही आते हैं, कभी जनता के बीच में नहीं रहते हैं।
अच्छा, क्या माहौल, कुछ बी एस पी का माहौल दिख रहा है यहाँ पे?
जी सर, बिल्कुल दिख रहा है। इस बार बसपा की लहर चल रही है महाराजगंज में। मैं आपको बताना चाहता हूं कि महाराजगंज में आज तक जितने भी विकास कार्य हुए हैं बहुजन समाज पार्टी की सरकार द्वारा कराए गए विकास कार्य हुए हैं। अभी यहाँ डबल इंजन की सरकार चल रही है। आज तक एक भी ना तो फैक्ट्री है, ना एक भी शैक्षणिक ऐसा संस्थान है कि जिसमें क्लास वन के हमारे जिले के बच्चे पढ़ सके। मैं आपको बताना चाहता हूं कि महाराजगंज में बहन जी के शासनकाल में सारे कार्य कराए गए हैं, वही उसी पे डम पड़ा हुआ है।
जनता से भी बात करते हैं, उनसे भी पूछते हैं कि आखिर इस जिले में वो किसके साथ हैं और इस नगर पालिका की अगर बात करें तो इस नगर पालिका में इस बार क्या माहौल है। क्या अखिलेश यादव का कुछ कहीं पे हवा, कुछ साइकिल कहीं चल रही हो या फिर अभी टायर उसका पंचर है?
साइकिल का जो प्रत्याशी जो है वो बाहरी है, यहाँ का लोकल का नहीं है। और निकाय चुनाव की परिभाषा ये होती है स्थानीय निकाय चुनाव। यहाँ पे निकाय चुनाव का परिभाषा लोग बदल दिए हैं। ये बाहर के हैं, तीनों प्रत्याशी जो हैं ये बाहरी है, कोई आजमगढ़ का है, कोई बस्ती का है, कोई शहर के बाहर का है, और चौबीस घंटा उपलब्ध रहने वाले प्रत्याशी नहीं है। सबसे बड़ी दिक्कत यह है। हमारी लड़ाई जो है यहाँ सुनने में ये आई है कि लड़ाई जो है हाथी बनाम कमल का फूल है, सीधे लड़ाई चल रही है।
हम दुकानदारों को इतना दिक्कत हो रहा है, हवा आ रही है, सारा कचरा दुकान में घुस जा रहा है, सारा कचरा देखिए देखिए सर, बस ये क्या हम लोग बोले लोहिया नगर
कौन सा वार्ड है ये? लोहिया नगर की ये स्थिति है। पांच साल कृष्ण गोपाल जायसवाल ने क्या काम किया,
नहीं, अब फिलहाल तो ये देख लीजिए जो है सामने आपके, बस अब हम क्या बोले कि क्या
माहौल क्या है इस बार महाराजगंज में?
माहौल जो है जो भी ठीक ही है माहौल।
आज तक वहाँ पे न सड़क बना है न दुकानदार, एक बस गाड़ी पार्किंग हो गई है। ये विकास है यहाँ का।
सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर है कि अगर आपके घर में किसी की तबीयत खराब हो जाए तो साढ़े आठ के बजे के बाद कोई रोडवेज नहीं है।
ये नगर पालिका साधन विहीन थी, किसी भी प्रकार का कोई साधन नहीं था। आज नगर पालिका परिक्षेत्र में साधनों का जो है अंबार खड़ा हुआ है। जहां तक बेहतरी की बात है तो हमेशा वोट डालते वक्त ये देखना पड़ेगा कि कहीं मेरे किसी गलती से, किसी भूल से नगर पालिका परिक्षेत्र के अंतर्गत आने वाले समस्त नए वार्डों का विकास कार्य न रुक जाए। इसलिए कि जब राज्य में भाजपा की सरकार है, केंद्र में भाजपा की सरकार है, तो नगर पालिका को भी हम चाहेंगे उसी ओर ले जाना।
नहीं, माहौल क्या है यहाँ पे, किसकी किसकी लड़ाई आप देख पा रहे हैं?
हम तो भाई
मतलब <laughs> भाजपा और सपा यही दो चीज यहाँ पर सुनाई दे रहा है।
तो जनता जो है वो बहुत कुछ खुलकर तो नहीं बोल रही है, लेकिन ये जरूर बता रही है कि महाराजगंज में विकास की जो बातें चुनाव के पहले नेता करते चले आए हैं वो हकीकत में अभी तक जमीनी रूप से नहीं उतर पाई हैं। और इस बार यहाँ पे आ, विकास के मुद्दे पे वोट होगा। पच्चीस वार्डों में जो लड़ाई है उसमें बीजेपी, बीएसपी और कांग्रेस के बीच में यहाँ पे लड़ाई मानी जा रही है। महाराजगंज की जनता का मानना है कि इस बार जो विकास को लेकर के आगे बढ़ेगा, विकास के मुद्दे पर जो बात करेगा, सिर्फ उसी को वोट दिया जाएगा। जाति धर्म को लेकर के यहाँ पे इस बार के चुनाव में कोई जगह नहीं है। और महाराजगंज के लोगों का सीधे तौर पर मानना है कि इस बार यहाँ पे बदलाव हो।